अलो डियर इस्ट्टेंट्स और वेलकम इन आरके इस्टूर्ट आइंड टोड़े आइंड इसका सम् इंपोर्टेंट पॉस्टन ऑप और्गेनिक चेमिस्टी इंक्लोडिंग हाइड्रोकार्बंस जोमेट्रिकल आइसोमेरिजम्स हेलो एलकें हेलोरीन एलकॉल्स इथर एरोमेटिक कंपाउंड इसेटरा यानि कंप्लिट पेपर है फोर नीट एक्जामिनेशन आईटी यूपी एस्टी में जो में देते हैं केमिस्टी उनके लिए इनेट गेट स्लेट सब के लिए समझ गी तो उनके लिए मैं आपको इपेपर डिसकस कर रहा हूं देखो कंप् फिर कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर आप सॉलूशन देखें इसका ठीक है देखिए यह मैं आपको एक पेपर डाल रहा हूं और्गेनिक एमेस्टी का है सभी इंक्लूड किये हुए इसके अंदर डिफ्रेंट टाइप के पॉस्टन्स हैं अरोमेटिक एली फैटिक एली स के और में डाल देता हूं यह इस कोशनों की की है ठीक है और कोई इन्फॉर्मेशन जाही है इने एक्जाम से लिलकेट तो आप मेरे को डारेट कॉंटेट कर सकते हैं मेरा पूर नमर है चैनल को सबस्क्राइब करें और अब देखें आप इसके अंदर ठीक है तो मैं आपको question number first पर आता हूं देखो question number first yes question first एक है the best method for the preparation of tertributile methyl ether by Williamson Ether synthesis तो आप देखो Williamson Ether synthesis की जो first condition है और essential है उसमें क्या करते हैं अपनलकाइल है की reaction कराते है sodium alcoxide से अब ये जरूरी है कि ये जो first alkyl halide है ये कहता होना चाहिए should be primary धान रखना इसको primary होना बहुत जरूरी है otherwise ये basic nature का होता है और जब basic nature का होगा तो उस समय alkyne भी product बन सकता है जैसे टर्थरी alkyl halide हो तो mainly alkyne ही बनता है secondary में दोनों बन सकते हैं इसलिए आपको ये इथर high yield में चाहिए तो कहता होना बहुत जरूरी था alkyl halide का primary तो इसका मतलब है कि आप इस alkyl group को तो रखो primary इसको आप nucleophile रख लो जैसे आप question number देखो option द्यान से C option को देखो इसके को पस्ट को देखते हैं पस्ट को देखते हैं तो तर्थरी alkyl halide है इसलिए alkyne बनेगी ये secondary है alkyl halide दोनों बन सकते हैं इससे ये product भी नहीं आएगा इसमें देखो इससे ये जो product है इससे देखे इसको रखो आप primary शुट भी primary और पिर nucleophile का टेक करा दो इस ट्रॉंग nucleophile रखो इसलिए बन जाएगा होता तो ये भी लेकिन इस्ट्रॉंग nucleophile रखे है ठीक है primary alkyl halide पर फरण में पड़ता इसलिए c option फिर पुछाएं कि which of the following order of the correct about living ability of this group अब आप ध्यान रखो weak base is best living group weak base is best living group तो सबसे best तो आपके बात में living group क्या चीज़ है N2+, उसका रिजन है कि ये बहुत ही weak base है क्योंग ये nitrogen किसी फिलेक्ट्रॉंग देना ही नहीं चाहता ऐसे अपनी stable form है नहीं चाहता है most stable form होने की वज़े से non-polarity होने की वज़ेसे ही nitrogen atmosphere में सबसे ज़्यादा मिलती है 78% yearly ठीक है triple bond भी है bond break नहीं होता high bond in therapy ये सब बाते हैं उसके बाद में triplet iron triplet समझते हो वो organic acid में सबसे strong acid है इसलिए ये कहता हो जाएगा weakest base तो जो weak base होता है best living group और फिर लिखा हुआ है tosylate iron ये वाला देखो tosylate iron यहाँ पर toluene का बना हुआ है तो सबसे strong तो हो गया best living group आपके पाद में यह order है फिर triplet और ये tosylate iron उसका ध्यान रखना weak base is best living group और weak base किसको कहते है base of strong acid become weak ठीक है question number third third में एक मैच दा column है एक सोटी सी reaction दे रहा कि हैं देखो आप समझो प्रोडेक्ट भी लिखे हुए है पहला यह एलकीन और यह hydroboration oxidation है तो आपको पता है anti-marconic opposition होता है और anti-marconic opposition होता है और anti-marconic opposition होता है और इसका मतलब है anti-marconic opposition इसका R हो गया first का इसी तरह से यह hb और यह कौन सी reaction होगी oxo-mercuration-demercuration यह marconic opposition है तो second का क्या हो जाएगा आपके पाद में marconic opposition कौन सा यह S हो जाएगा इसी तरह से जब sodium alkoxide आभी पहले वाले question में था विलियम सन में secondary alkyl baseline है बेस की reaction कराएंगे तो elimination productive बनता है से जब alkyne होगी तो two alkyne बनेगी two alkyne आपके पाद में की हो जाएगा और यदि आपने यह देख इदर bulky alcoxide ion ले लिया जैसे टीवियो टॉक्साइड ion ले लिया तो reaction कौन सी होगी e1cb e1cb का मतलब conjugated base के थुरू होगी anion के character आएंगे इसलिए anion में primary बनाना इसलिए कौन सा product बनेगा first यह इसका answer हो गया तो इन में से ऐसा option को आप select कर दो अगला question देखो question नमबर था third question number four which of the following compound will not undergo acid catalysis ठीक है अब आप जहां रखना देखो acid catalysis यह इथर बने में सब के सब क्या बने में इथर यदि आपको पता है यह बात कि फिनाइल रिंग सर जोड़ा हुआ है यदि इसका acid catalysis नहीं होता क्यों भी यह से protonated हो भी जाएगा नहीं है तो double bond करेक्टर है इसलिए यह नहीं तूड़ता जाना के normal condition में इसलिए दोनों तरफ फिनाइल जोड़े रखो इसका नहीं होगा बाकि सब हो जाएंगे सबसे स्ट्रॉंग बेस इसमें ध्यान रखिए जो स्ट्रॉंग बेस कैसा होता है वीक तो आपको पता अधा गया साफ हा भाग है टर्मिनल एलकाइन सबसे स्ट्रोंगते फिर आपको एलकीन है और फिर एलकेन तो और इसकी स्ट्रेंट शबसे कम तो उसका Kate價िटेड बैश सडि कैसा होगा स्ट्रॉंग बेसा सी परोमीनेतन आप cyclohexian under given condition अब आप ध्यान से देखो यहाँ free radical बनते हैं यदि H new या high temperature बोलने साथ 500 degree centigrade तो क्या बनते हैं free radical और फिर होते हैं allylic substitution ध्यान से देखिए तो allylic substitution यह अचा जब आगे कुछ नहीं लिखा हो तो केवल एक बार करो और यदि axis लिखा हो तो जितने भी alkaline उनसाब को अटाओ इसलिए कुछ नहीं लिख रहा का तो answer B यदि यहाँ पर axis लिखा हो था तो मैं D भी दे सकता हो था line समद गी? allylic substitution question number 8 which is most dehydrogenated dehydrogenated यानि HX का religion सबसे जल्दी किसमे होगा तो आप ध्यान रखो जब HX का remove अलोगा तो उस समय क्या बनेगा आपके पाद में alkin के character ठीक है? किसके बनेगे alkin के stable देख के देख लो आप ठीक है? तो देखो सबसे ज़ादा यहाँ पर यह H और यहाँ से H निकालो तो सबसे ज़ादा क्या हो जाएगा? यह aromatic ring ही बन जाएगी सबसे जल्दी तो first में फिर उसके बाद में second में और सबसे कम third में क्योंकि third में यहाँ पर कहां से निकला है है? SP2 से, SP2 की bond energy जादा होती है तो most easily dehydrogenated तो answer A की देना था आपको first क्योंकि aromatic ring बन जाएगी बेंजीन की question number 9 question 9 देखिए अब इनको थोड़ा आप समझ भी करो आप ठीक है? बार-बार-बार मैं इसी एक तरह के question ढालूँ अच्छा नहीं है तो आप हर तरह के question नए-ने question देखिए जैसे question है which cannot be undergo E2 अब आप ध्यान से देखो जो यह E2 reaction है यह E2 reaction है इसके अंदर living group और anti-position से remove of H यह क्या simultaneously होता है इसका मतलब है कि beta carbon पर H होना बहुत जरूर है यह anti-position पर जब होती है यह E2 तो beta functional group जहां पर जुड़ा हुआ है यह alpha यह beta तो यह नहीं है देखो इदर H नहीं है कैसे होगा इसका बताओ यहां पर हो सकता यह alpha है beta यहां से भी ले सकते हो यहां से लेना आप समद्रे हो कहीं से भी इसी तरह ते यह alpha है beta तो first में नहीं हो सकता line clear होगी यह option नहीं होगा E2 reaction नहीं दे सकता क्योंगे alpha beta elimination होता है no rearrangement transition state बनती है और anti-position से आता है beta carbon का तो beta protein यह पहले में फिर यह alkyl bromide दे रहा है only one alkyne E2 one alkyne E2 E2 का मतलब फिर भी समद्रो alpha beta elimination होता है और एक यह alkyne बनेगी तो इससे दो बन सकते हैं दखो यहां से भी alkyne बन सकते हैं यह वाली और यह भी बन सकती है ठीक इसी तरह से इसकी बात करोगो तो केवल A की बनेगी यहां से यह BRR जाका रहाएं तो यह B option केवल one यहां से भी दो बन सकती है यह और यह set jeb का according major भी बनती यहां से भी दो बन सकते हैं first and second clear हो गया तो केवल आपके पास में answer कौन सा है अब B only single देगा identify all possible product आप जब पुछ रहा है all possible का मतलब चाहिए कम बने चाहिए ज़्यादा सब को include करना E2 से तो alpha बिटा elimination कराओ यह तो हो गया ताब alpha मैं बिटा यहां से भी ले सकता हूँ तो product आपके पास में यह बन जाता मैं बिटा इस carbon के लूँगा तो product first वाल यह तो पहले वाले केसे बनता यह second में तो both A and B तो यह question था 11 तो आप इन concept को समझो alpha बिटा elimination के लिए फिर बताओ living group का removal और बीटा एज से hydrogen का रिमूबल simultaneously anti-position से होता है इनको कहते है by molecular elimination simultaneously single step reaction है अगला question है तो यह साब आपके पास में sodium की dry ether में reaction कराएए वुर्स reaction है वुर्स reaction में आपको पता है halogen का bond टूटता है बसकि यह बडिफरेंट टाइप के सबसे वीक बॉंड यह सबसे most reactive दूतरे नंबर पर bromine उसका वीक बनलब halogen का bond है ना bond energy check करो सबसे वीक बॉंड किसमें होगा iodine में उसके बाद bromine में फिर chlorine में सबसे strong bond किसमें fluorine में ती है reactivity order यह fourth फिर first फिर third और second answer यह लो अब फिर दखो एक ester पे reaction कराईए HI की सबसे पहले ester और और जो alcohol होते हैं वो protonated हो जाते हैं इस पाजाएगा positive charge आप ध्यान रखना यदि tertiary alkyl group लगा हुआ है तो E1 E1 का मतलब ketion बनाओ तो H तो मैंने भीज दिया इसलिए यह जो ketion एका पर जुड़ेगा इस carbon पे तो alcohol तो बनेगा isotopic और यह alkyl chloride बस answer भी खतम primary और secondary alkyl group लगे हो तो E2 secondary और thirdly alkyl group हो तो E2 और primary लगा हो इथर के संग तो E1 ज्यान रखें आप E1 तो ketion बना और answer दो क्योंकि आप ज्यान रखो यदि substrate thirdly carbon है तो living group अपने आप solvent में हट जाता है ध्यान रखें आप अच्छे living group हट जाता है तो ketion बनता है फिर nucleophile के सब यह एड हो जाता है question number next protein फिर देखो peroxide अब यह जो peroxide का effect नहीं होता ध्यान रखें आप SCL पर कोई peroxide का effect नहीं होता है peroxide का effect किस पर होता है only SCL पर इसलिए marconic op rule का coding addition करा दो no peroxide effect on SCL तो marconic op rule का coding यहाँ पर आप जोड़ दोगे साब काउन चाहाँ CL और यहाँ पर जोड़ दोगे ACL उसाब first answer no peroxide effect next है B2S6 hydroborethan oxidathan है अब यह जो B2S6 duteroboran यहाँ आपको ध्यान होगा जब यह addition में cyclic structure बनते हैं तो यहाँ पर तो आता है D और यहाँ पर क्या आता है B इसलिए यहाँ पर D रहेगा second position पर देखो और फिर बात में OHM बदल जाता है ठीक है तो alcohol बनते समय यह जो boran लिए आपने duteroboran इसका D कहाँ पर जोड़ोगे second carbon पर यह लो B option यह आपके पाद में और जो मर्कूरेथन D-Mर्कूरेथन मार्कॉनिक ओप रूल का coating बाटर जोड़ता है तो मार्कॉनिक ओप रूल का coating आप केटान बना लेना पहले तो H जोड़ के समद गी केटान बनेगा यह पिर यहाँ इसकी एंटी पोजिशन पर जुड़ जाता खुल मिलाकर ठीक है तो OH वाला जीस पर यह यानि C option मार्कॉनिक ओप एडिशन होता आद्यान रखें आप 16 on acid catalysis hydrogen of 2-phenyl propene में लिख देता हूँ 2-phenyl propene देख इदर यह propene लिखी इसके second portion पर क्या लगा दो आप फिनाइल यह लो साथ यह होगए 2-phenyl propene क्या कराना है आपको acid hydrolysis यानि acid capsule डाल के फिर water डालना है तो acid catalyst में आपको पता है का फॉर्मेत अन होता है सबसे most stable कैटाइन यहाँ पर तो फिनाइल प्रोपेन टू ओल फिनाइल प्रोपेन टू ओल बनेगा D option question 17 था mechanism को ध्याना को आप देख तीनो एडिसन हो गई ना इल्गीन पर इसमें HBO reaction के example भी आगे और यह acid catalyst भी आगया यह मैं कई बार दे चुका हूँ frequently आते रहते हैं तो ऐसी mechanism को भूलना नीची है समझगे अगला question देखो बढ़िया question question number 18 देखिए इसमें तीन चार वो दे राखें आपको double bond और इसमें पूछा है which of the following structure यह दे राखें 1 to 3 geometrical isomeryism is not possible अब आप ध्यान रखना यह जो double bond है इसके carbon जो भी जुड़े हुए इन पर identical atom जोड़ोगे जैसे हैं पर HH जोड़ दया तो यह इसो नहीं करते हैं जैसे यह first वाला group इसो नहीं करेगा देख लो आप दो क्या जोड़ रहे हैं इसके अंदर methyl, methyl इसलिए यह नहीं करेगा यह कर जाएगा तो इस पर भी एक HH एर एक बड़ा group एक H है एक methyl एर एक बड़ा group यह जो जो कर देगा अलग-अलग है यह भी अलग-अलग कर देगा समझ रहे हो तो first इसो नहीं करेगा B option चेक कर लिजे आप major product when substrate subjected to E2 elimination अब फिर E2 की बात करते हैं तो कौन जी बनते है सेजेब यह तो alpha और beta यहाँ भी हो सकता है beta यहाँ भी तो आप यहाँ से लेना जिससे क्या है conjugation सेजेब रूल का according more stable more stable conjugation वाली ठीक question number 20 question 20 दिखाता हूँ देखो बड़िया question नहीं यह सब बातें आपको पता होनी ची है इसमें क्या ही elimination reaction ही पूछिए under treatment of potassium T-butoxide अब tertiary butoxide है ने फिर एक बार देख लो यह रहा था अब tertiary butoxide यह रहा अब यह tertiary butoxide क्या है bulky nucleophile है इसलिए bulky जो आपके पाद में group होते हैं strong base होते हैं बहुत ही कैसा है strong base इसलिए जब यह डाला जाता है तो mechanism E1CB होती है E1CB का मतलब कि unimolecular wire conjugated base conjugated base का मतलब है कि जो alpha H सबसे पहले जो बीटा H है वो बाहर निकल जाता है उसके बाद में leaving group बाहर निकलता है इसलिए A9 के character आते हैं तो सबसे पहले क्या करना इसके H को निकालना आप तो H इसके यहां से निकल सकता है को जहां पर functional group जुड़ावो alpha एक तो H यहां से निकलता तो यह A9 बनता एक A9 यह बन सकता था एक A9 यह तर्षरी बिल्कुल मत बनाओ यह secondary come stable होता है और primary most stable होता है इसलिए यही से निकाल दो और answer first कोई चेक कर दो देखो बापस Hoffman elimination है Hoffman alkin बनेगी Hoffman क्या होती है less stable alkin बनती है via conjugated base even CB reaction का नाम था phenyl magnesium bromide treatment with tertiary butyl alcohol आप सुनो अब आपको पता यह grigny adrizen phenyl magnesium elide किसे reaction करा निये tertiary butyl alcohol से अब जिसके अंदर active H होता है H है इसके अंदर वो क्या मना लेका alkane तो बन जाएगी आपके पास alkane या hydrocarbon तो benzene बन जाएगी B option question number next 22 para hydroxy para hydroxy benzoic acid यह रहा लिखा वाए था para hydroxy benzoic acid ठीक है as a low boiling point then ortho hydroxy benzoic acid अब आप समझे वाब इसको ortho hydroxy benzoic acid से कम है बोल रहा यह statement जबकि गलत है यह यह sentence क्या है गलत इसका boiling point कम होता है और तो क्योंगी कैसा हो जाता है यहाँ पर intra molecular hydrogen bonding और यहाँ पर होता है inter और जिसमें inter होता तो molecule का association हाई और molecule का association हाई तो volatility कम और boiling point भी हाई इसलिए sentence फस्ट कलाते है यह से बोलना जीता पर hydroxy benzoic acid as a lower नहीं higher boiling point देश ठीक है यह तो statement होके कला दूसरा और तो hydroxy benzoic acid as intra molecular hydrogen bonding यह सही है साब ठीक है इसलिए answer पहला कलात और दूसरा पहली बात जैसे पहला पूछा है हीटिंग विद i2 and alkali कौन से reaction हो गई हेलो फॉर्म कौन देते हैं इथेनोल देते हैं यानि आप इससे अलग कर सकते हो यह तो देगा नहीं देर एजेंट से किसी के भी reaction कोई नहीं होती treatment of chromic acid प्राइमरी एलकोल है लुकास रेजेंट से पहली बात रूम टेंपरेचर पर टेस्ट देते नहीं हीटिंग से 30 डिगरी सेंडिए तीस आप्र 30 मिनट हीटिंग से वो भी आप्र 30 मिनट वाई टर्बिट्री देंगे दोनो इसलिए फर्स्ट आंसर इसका बेटर समझे किया नामता रेक्षन का आयोडो फॉर्म या हेलो फॉर्म रेक्षन प्वेशन नमबर ट्वन्टीफोर बढ़िया प्वेशन ध्यान से देखो इसको दो एलकाइल हेलाइड हैं और रेक्षन दे रहा अच्छा ये भी प्राइमरी एलकाइल हेलाइड है लेकिन यदि SN1 रेक्षन होती तो केटान बनता और केटान बनने के बाद में क्या होता है उसमें माईग्रेटन 1-2 मिथाइल शिप्टिंग होगे यहाँ पर आता हुए इस ग्रॉप लेकिन कहा लगाया हुआ है इस प्राइमरी पर ही इसका मतलब ये भी कौनशी रेक्षन हो गई स्न-2 क्यों कंसिडर किया क्योंकि स्न-2 में कोई रियर्रेंजमेंट नहीं होता ट्रांजिशन स्टेट बनती है जहां पर लीविंग गुरूप होता है वहीं पर नुकलियो फाइल आता है यदि ये स्न-1 में आपको पता है केटाइन बनता और केटाइन वन जो प्राइमरी है उसको में मिथाइल शिप्टिंग से टर्स्तिरी बना देता जो ऐसा नहीं है इसलिए दोनों कैसी रियक्षन थी स्न-2 और स्न-2 में आपको पता है लेस जो ब्रांश जो होता है अलकाइल एक क्योअ्वेट से चैँल फेले जिसे तो सब्तेव सक्यामना कार्बैन से पर से ल मतल्ताइए उट्स पर ऑो और ऊतैग करा देना पर पशिशन इसकी ब्रलक है इसलिए और क्या ना कहते हैं पता इस reaction को राइमर टीमान फॉर्माइलेशन राइमर टीमान फॉर्माइलेशन है इस पर रेक्षन कराई पी सी तो प्रिशी में आपको पता है एक तो प्रिडीन एक स्यारो थी और यह क्या होता है आपके पाद में प्रिडीनियम कलोरोपोमेट कहते है यह कार्बोनिल कमपाणों को एक स्टेप में ऑक्सिडाइज करता है कुछ नंबर था यह तब बड़िया बड़िया प्वश्न तभी तरह क्योकिश्ट किये हैं बढ़िया कोशन नमबर 27 देखो एने ओचर एच टुओ और टेंप्रेचर है 400 डिक्री सेंटिकेट 395 इसका मतलब विग्रस कंडिशन जिसको कहते हैं वैसे तो आपको पता है कि सब यह जो हेलो एलकेन होती है यह एसें डिक्सन नहीं देती विग्रस कंडिशन में दे सकती है या फिर आपको पता है ना कि इसकी और्थोपेरा पर इलक्रों गुड्रोविंग ग्रूप लगा और नाइट्रो वगरा इस तरह है कि जब दे सकती है तो हमने क्या क्या है हाई टेंप्रेचर लगा रहा है होता है इसमें से एसल बार निकलता है और दूसरे वाले पर बारे पर डालो गई तो चैलाता है सेम और जब फॉर्टीन के अलावा बारे पर लगाओगे तो उसको सिंसाइब सब्स्टिट्यूशन कहते हैं साइन तो जो नुक्लियोफाइल है फॉर्टीन पर भी आएगा य जो फॉर्टीन के पास वाले पर आता है उसको क्या कहते हैं साइन सब्स्टिट्यूशन प्रोडेक्ट वाया बेंजाइन होती है इसलिए दोनों बनेंगे ए और भी ध्यान रखना सब्सक्राइब और यह कहते हैं एंटी पोजिशन पर नहीं होना चीए जिसमें इस्टेरिक हिंड्रेंस होती हो या फिर आप उसको बोलते हो रोटेशन हिंडर्ड होता हो तो पहले में बन्टू नहीं है इसलिए नहीं दे सकता दूसरे पर देदेगा वान और टू है अच् सब्सक्राइब करोगे इसको प्रोटोनेटेड कर लेना खरी लिया करो को लिधर को और इसे बहार कर दो तो यह था वह आपके पास में केटाइन बना अब इस केटाइन के बारे में आपको सोच नहीं बात ही देखा आप मैं इसको क्या-क्या बात बता सकता हूं सबसे पहली इस केटाइन में जैसे पूछे नहीं कौन चेकी प्रोड़क्त हो एक पप्र इसको में तर्षरी में ला सकता हूं यहां पर जोड़ सकता हूं यहां पर यहां पर तो रिंग एकस्पेंशन में थ्री मेंबर साइकलिक इस्टेट बनाके इस के टायन को आप सिक्स मेंबर का बना लेना फिर उपर एक कार्बन बचेगा और पॉजिटिव चार्ज इसके पास वाले पर आएगा पास वाले का आएका मतलब मैं यह सी ओप्शन भी बना सकता हूं द्रायोडिन जोड़ सकता हूं और इसको भी में हाइड्राइड शिप्ट करके यहां से एक्स था यह सैड्राइड शिप्ट करके टॉर में बना Job और जब मा जएक यह पॉजरिक चार तो विच क्वेशन थर्टी तीन चार रेक्षन दे रहा कि विच इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखो अब आप ध्यान से देखो इन रेक्षन को पहला यह कोई साइकली की थार है एन वेज की बेसिक मेडियम में नुकलियोफाइल का टेक कराया है तो ध्यान अखना बेसिक मेडियम म ले जाओ शही है यही परक्योंगे यह तर तो दो मिथाइन लगें पहली लाइन शही है दूधरा में आपको पता है यह एस्टरिफिकेशन की रियक्टन है तो जो यह नुकलियोफाइल है वो इस जगए इस कार्बन पर टेक्ट करता तो यह लीविंग ग्रूप और एस्ट पर नहीं करता यह भी सख़ए आगे फिर वही लाइन नहीं देख इदर यह था आपके पास में क्या है हेलो बेंजीन जो एसे न रियक्टन नहीं देती यह गलत है यह यह नहीं देती है द्यानक है वह तो मैंने आपको पंडिफन लिखा राखी है कि उस कंडिफन में आपक पास में चल रहा था और दिखाता हूं देखो क्वेशन और देखिए यह क्वेशन था 31 नेक्स्ट आप 31 पर आओ प्रेडिक्ट था मेजर और्गेनिक प्रोडेक्ट इन दा फॉलविंग अब जहांचे देखो यह जो एन बीएच वे एन बीएच पोर बहुत ही बदलता है इसको बदलता है तो देखो इसका तो यह प्रोडेक्ट तो केवल इसका अल्कॉली बनाओं समझ के इसको अने अफेक्टेट रहने देना और वी प्रोडेक्ट में इसको भी अल्कॉल बनाना इसको भी इसलिए आंसर दी क्वेशन नमर 31 क्वेशन नेक्स दिखात तो क्या बनती है एसेटिलीन बन गई ए फिर आप उस पर डालेंगे तो क्या बनेंगा आपके पाद में आइडरेतन होगा इनल परमाएगी जो टॉटमराइज उन्हों कर एसे टेली आइडरेतन करेंगे तो यह बने के पास में इसी के बारे में इनकरेक्ट पूछाए पहली बात तो यह यलो पीटी बिल देता है साब आड़ोफॉन देता है इस और प्राइमरी अलकॉल है तो यह प्राइमरी आडरेतन है का PCC से सही लाइन है क्योंकि फॉर्मिक एसिट तो बना लेता है अधर कार्बॉक्सिलिक एसिड़ों का फर्दर ऑक्षिडेशन नहीं होता तो यह इसकी ऑक्षिडेशन गलत है डी सही है फाइनल ऑक्षिडेशन प्राइक्षिडेशन दिखा रहा हूं आपको देखो यह एलकॉल और इसकी रियक्षिण कराई था आप किस से एने बी आर थे और क्या बना राखा है एलकाइल ब्रॉमाइड आप देखो यह आयोनी कंपाउंडर यह है ब्रॉमाइड आयनल यह हो एच तो यह जो ब्रॉमाइड आयनल वीक नुक्लियोफाइल है आप इस बाद ध और किस्टे रियक्षिण करा राखे है एच भी आरते अब लेकिन क्या होता है यह जो है यह क्या है इसकी इलक्ट्रॉंड गेनिंग टेंडेंसी बहुत हाई है समझकें तो यह क्या करता है एलकॉल को प्रॉटोनेटेड कर देता है ऐसे और जैसे यह प्रॉटोनेटेड हो जाता है तो अब यह बढ़िया रिविंग ग्रूप बन जाता है तो भी ब्रॉमाइड आयन है वह अटेक कर लेता है इसलिए सेकेंड रियक्षन पॉसिबल फस्ट नहीं इसमें नॉट पॉसिबल पूचिबल पूचित आंसर क्या देंगे आप फस्ट वह पॉसिबल नहीं है पूचिए कि साब सेकेंड क्यों हो जाती है तो आप बोलना कि इसमें जो है प्लस आयन है वो क्या है टेंडेंसी उसकी इलक्टाउन करने की तो एलकॉल से इलक्टाउन गेन करके एलकॉल को प्रोटोनेटेड कर देता है और जैसी यह औक्षन पर पॉस्टिव चार्ज आता प्राइमरी टेंप्रेचर पर देते नहीं है इसका मदलब वाइट टर्पीडिटी आई है तो यह तर्फरी एलकॉल होगा इमेडियेट लिया बूसा इसमें अंदर इंकरेक्ट तो पहला देख पड़कॉल क्योंकि यह एच प्लस देगा और एच प्लस को जो गेन करते है आ बताना जैना थे इंकरेक्ट पहला और फ्रियेटर वैलू एप ऐल्लू की ज्यादा इसका मतलब की वैलू क्या होजाएगी इसके अंदर कम और के की वैलू कम हो जाए गे तो इसका मतलब फास्टरी मेटल विल गिव टर्बिडिटी फास्टर रेट यह गलत हैं क्योंब सोडियम मेटल से हैड्रोजन गैस बार निकलती है वो कौन देते हैं कि स्ट्रोंग एसिड और स्ट्रोंग एसिड एलकॉल में कौन सा होता है प्राइमरी मिथाइल और मिथाइल यह टेस्ट नहीं देता तो इसल सेलेट करेंगे कौशन नमर 35 दिखा रहा हम देखो क्वेशन नेक्ट 35 कि सिम्पल सी रियक्शन है डाइ इथाइल एथर रियक्ट विद पीचियल फाइब तो यह साब डाइथाइल एथर हैं सी टू एच फाइब ओ और यह भी सी टू एच फाइब और जो पीचियल फाइब इस ऑक्षिजन को लेकर दो सील देता है तो खुद तो बदा जाता है पॉस्परस ऑक्षी ट्राइक्ट में और क्या बन जाएंगे इथाइल क्लोराइड बन जाएंगे दो मॉलिक्यों ठीक ह तो पहला इथाइल क्लोराइड बनेगा और फॉस्परस ऑक्षी ट्राइड बनेगा दोनों बनेगी ए और फिर रियक्षन है कि था फिनॉल की एनवेच्ट से रियक्षन कराई यह बना बोला नंबर ओफ रेजोनेंटिंग इस्ट्रेक्चर ओपे तो यह क्या चीज़ें फाइब और को घुमाते रहना ऐसे ठीक है ऐसे फिर इसको ठीक है इस तरह से डी लोकलाइज करते जाओ बाद में अपना आप यह आ जाएगी तो कुल मिला कर दो तो बनते हैं क्या बोलते हैं उनको क्या चुले इस टेक्टर और तीन इसकी और रेजुनेंटिक बनेंगी ट को कहते हैं दोस्तों कार्बोनिक एसेड और कार्बोलिक कार्बोलिक किसको कहते हैं फिनोल को ठीक है यह कार्बोनिक फिनोल का नाम यह फिनोल और यह आईड्रॉक्तिप एंजिन भी फिनोल और इनमें कौन सा ज़ाद होता है कार्बोनिक एसेड हैं इसलिए फिनोल क्या दि प्रति मत कर दाना हम इस नाम देखा करो ठीक है याद भी किया करो यह दे राखें चार एलकॉल इसके अंदर रिंग सब्स्टिटीशन फोनों का फॉल्विंग कंपाउंड बोलो किसमें फास्ट होगी तो आप एक्टीवेटर चेक करो सब्सक्राइब इसमें एक्टीवेटर भी है और डियक्टीवेटर भी है तो पहले सब्सक्राइब फास्ट फिर यह उसके बाद में यह डियक्टीवेटर और सबसे इस्ट्रॉंग डियक्टीवेटर समझगे तो यह और सब्सक्राइब फर्स्ट में करना फिर थर्ड में फिर सेकिंड में फॉर्थ में सी ऑप्सन फिनाइल बेंजोएट देखो पहले तो यह तो दिक्ट्वेटर रहेंगे यह नहीं लेका आ zwr आए आला ए आपक शो़ाए?. और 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 तो पर यह चाहिए और राव्डिंग जादा है पेर आप है ओक्षन नंबर फोर जह कोई दर एक्टिवेटेड रिंग जहां पर ओक्षन जुड़ेगा उस जगे ले जानी है आपको जान रखना और तो पेरा डारेक्टर है और तो पर इस्टेरी क्रावड ही जादा होती इसलिए पेरा पोजिशन पर मेजर पोडेक्ट बनत यह किलीमेंसन रिडेक्शन क्या करता है वो कार्वणिल गुरूप औल के बदल देता है और नाम गया इथायल फिर है देंका बीज़िए प्लस लिकुड अमोनीया थे बर्स रिडेक्शन कहते हैं क्या बनता है आपके पाद में साइक्लोहेग्जा वनऊड़ाई नीश की मे bond को de Truly लोकलाइज कर देना इलेक्ट्रों तो यहां पर आ जाया का positive charge यह electron और एक bond को और करो तो opposite direction में जोड़ो इसको ऐसे ने देखो इदर यहां पर तो इस जगे तो क्या आगे आपके पाढ़ में electron pair आपको समझा देता हूं यहां पर double bond बन गया एक electron इन के बीच में डबल पॉंड और यहां पर पॉजिटिव चार्ज आया था तो वहां पर तो जोड़ तो आप केवल एक इलेक्ट्रॉन और इसके एंटी पर जोड़ तो आप दो इलेक्ट्रॉन और इस पा जाएगा नेगटिव चार्ज ठीक है फिर क्या करना अमोनिया थे बार वापस ऑक्षिडेशन करना एक इलेक्ट्रॉन आएगा फिर इस इलेक्ट्रॉन को फिर एनान बदल लेना फिर अमोनिया थे रियक्ट्रन कराके एच यहां लोड़ देना एक तो आपके पाद में वन फोर साइक्लो वन फोर हेग्जा डाई इन बन जाएगी डी वर्च रिडेक्शन इसको टर्मिनल एल्म का इन भी देती हैं एक बात ठीक है वर्च रिडेक्शन को यह चांड होगी साह्द सब्सक्राइब्स सब्सक्ण यह समझना थ कि आप देखो क्या हुआ अब आप इन तीजियों को कोई हुआ एक्जाम में बताने का नहीं या आपको सब बात है ध्यान रखनी है तो देखो हुआ क्या इस रियक्शन में यह मिथाइल ब्रॉमाइड कंवर्ट केस में हुआ है मिथाइल एलकॉल में ठीक है यह टू एसन टू साने इन्वर्जन हुआ है को इनधू ठीक है अब आपको देखना है एक तो कार्बन-ब्रॉमीन धीड्य और नेर्धि ऑक्षिन टू के अंदर रेट क्या है तो आपको पता है कि एसन टू डियक्शन है को ऐसी है एसन टू बाइ मॉलिकुलर है इसलिए सेकंड ओडर एक तो नुक्लियो फाइल की कंसेंटेटन और एक सब्स्टेट की कंसेंटेटन बी ऑप्शन फॉट्टी फॉर दिखाता हूं देखो प्शन नंबर फॉर्टी फॉर यह पूछाएं कि रिंग में बताना है आपको डाइमितायल का ओनली वन नाइट्रो डाइमितायल बैंजीन बनेगी केवल एक अब आप चेक करते हैं देखो इस पहले की बात करते हैं और तो जाइल ही नहीं है इसका नाम बोले कितनी बन सकते ह इसकी ये तो और तो ये वह ब्लॉक हैं और ये इसकी पहरा हैue इन प्रांप आ सकता है ठीक ए वान टू इस पर बात करते हैं तो यह इसकी और और ये इसकी पहरा समझर你要 को यानि यानि कुल मिलाकार इस से दो प्रौटेटट बन सकते हैं एक तो और ये produit डुन पर एक quito Year और यह एक तो प्रोडेक्ट इसकी और तो यह और यह ऐ प्रोडेक्ट में ऊसको चेक लिताइजिसे मेट ठीक है यह अच्छा आप अगले वाले की देखो बात करते हैं यह आपके पाद में पैरा जाइलीन पैरा जाइलीन से केवल मॉनो नाइट्रेशन करेंगे तो एक ही प्रोडेक्ट पॉसिबल है जैसे इसकी बात करता तो यहां जोड़ देते हैं देखो एक तो यह और दूसरे के माले की बात करेंगे तो यह बनता देखो इदर यह दोनों आइडेंटिकल है एक ही प्रोडेक्ट इसलिए आंसर क्या लिखेंगे सी पॉसन 45 भी इसके जैसा ही है तो यह तीन ही आपके पाद में एक तो और्थो जाइलीन एक है मेटा जाइलीन और एक केवल टॉलीन है त देखो मेटा को तो इस मिथाइल गुरूप का इफेक्ट देखो और तो पैरा डारेक्टिंग है हाईपर कंज्यूगेशन से और तो और पैरा पर नेगेटिव चार्ड लाता इसलिए लेक्ट्रोफाइल को जल्दी अटेक करने के अक्टिवेट कर देता है इस मिथाइल सेम एक ही पोजिशन पर ओर तो और यह पैरा इसका मतलब इलेक्ट्रोण डेंसिटी सेम पोजिशन पर आते हैं दोनों से इसलिए सब जादा अच्छा इसकी बात करते हैं तो इसमें यह और तो और यह और तो ठीक है नहेतो यह पोजिशन यह नेगटिव चार्ड लाता वै कि इसकी भी ओर्थो फिर यह यह संग्स तो सबसे प्लस अभी है तो लगेगा इसरे फिर फिर वस्ट कर में क्या आ 100 00 कोनों का अलाग कि पोजिशन अलगा लगें लेकिन प्लसाइफेक्ट तो लगेगा इसलिए फिर फस्ट और सबसे बाद में क्या करा ना थरड़ की बी ऑप्शन तो यह आपके पास में मैंने इस पेपर को डिसकस किया आप देख लो की मैंने आपको इसकी डाली दी ती एक बा कर दो को कि बाद में आपके बाद अपके बा आपके बाद एंग करो कर दो इस बाद आता ना यह जब। आदा यह जढ आ